नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट सूरज कुमार सिल और आप देख रहे हैं VEDIC ADDA। VEDIC ADDA के आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे ouija board के बारे में। दोस्तों, आपने अक्सर ouija board के बारे में सुना होगा। जब आप हॉलीवुड और बॉलीवुड की भूतिया फिल्में या भूतिया वेब सीरीज देखते हैं तो आप उनमें ouija board के जरिए प्रेत आत्माओं को बुलाते हुए देखा होगा। ouija board एक तरह का बोर्ड होता है जिसमें अंग्रेजी के कुछ अल्फ़ाबेट्स और कुछ नंबर्स दिए हुए रहते हैं। उसमें एक तरफ यस और एक तरफ नो भी लिखा होता है। हालांकि ouija board को बनाने का अपना अपना सबका एक अलग तरीका होता है। आज इस वीडियो में सबसे पहले हम जानेंगे कि आखिर ouija board के माध्यम से कैसे किसी आत्मा को बुलाया जा सकता है और वीडियो के अंत में मैं आपको ये बताऊंगा कि इसमें कितनी सच्चाई है और कितनी मिथक। कुछ लोग ouija board को सिर्फ मिथक मानते हैं और कुछ लोग तो अपना अनुभव भी शेयर करते हैं कि उन्होंने ouija board के माध्यम से प्रेत आत्माओं को बुलाकर उनसे बातें की है। तो दोस्तों, इसमें कितनी सच्चाई है और कितना झूठ, ये हम वीडियो के अंत में जानेंगे। लेकिन उससे पहले आइए जान लेते हैं कि आखिर ouija board है क्या। ouija board एक तरीका है आत्माओं को बुलाने का, आत्माओं की दुनिया में प्रवेश करने का और प्रेत आत्माओं से बातें करने का। ouija board के जरिए लोग जो है प्रेत आत्माओं से बात करते हैं, उन आत्माओं से जिनकी मौतें कुछ दिन या कुछ महीने या कुछ साल पहले हुई है। पचास साल पहले मरे हुए किसी व्यक्ति की प्रेत आत्मा को ouija board के माध्यम से बुलाना शायद संभव नहीं है और ऐसा करते हुए किसी को देखा नहीं गया है। ouija board का सबसे अत्यधिक उपयोग की बात करें दोस्तों तो विदेशों में इसका सबसे अधिक उपयोग होता है। भारत, बांग्लादेश यानी हमारा जो ये रीजन है, इस रीजन में ouija board का उपयोग कोई नहीं करता। विदेशों में ouija board को एक खेल के रूप में खेला जाता है। ouija board किसी एक देश में मशहूर नहीं है, बल्कि हर देश के लोग इससे रूबरू हैं। हर कोई ouija board के बारे में जानते हैं। ouija board का सबसे अधिक प्रयोग अमेरिका और यूरोप के देशों में होता आया है। लेकिन इसके बारे में जो एक अफवाह है वो यह है कि ouija board का आविष्कार चीन में हुआ था। ouija board के जरिए आत्मा को बुलाने का जो ये खेल है, इसमें ज़्यादातर बच्चे और जवान लोग अत्यधिक रुचि रखते हैं, क्योंकि जवान और बच्चों में प्रेत आत्माओं से बातें करने का और रहस्यमय चीज़ों के बारे में जानने के पीछे बहुत सारी उत्सुकताएं भरी रहती है।
वे जानते हैं कि ouija board के ज़रिए किसी प्रेत आत्मा को बुलाना आसान नहीं है और इसमें कई सारे खतरे भी है, उसके बाद भी वे लोग इस काम को करते हैं। कुदरत ने आत्मा की दुनिया अलग बनाकर रखी है, जो इंसानों के लिए अच्छा भी है और बुरा भी। कुछ लोग अपने स्वार्थ सिद्ध करने के लिए, अपने फायदों के लिए प्रेत आत्माओं को बुलाते हैं, जबकि उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं आपसे बार-बार कहता आया हूँ। दोस्तों, हम इंसानों में सबसे अधिक खूबी कहें या फिर सबसे अधिक कमजोरी, वो यह है कि हम उन सभी चीज़ों के बारे में जानना चाहते हैं जिनके बारे में हमें जानना नहीं चाहिए। दोस्तों, कुछ चीज़ें अगर रहस्य ही रहें तो ही अच्छी होती है, क्योंकि देखिए आत्मा का एक अलग दुनिया होता है। ना तो आप उस दुनिया में जाकर उनके साथ रह सकते हैं और ना ही वो आपके जीवन में आपके साथ रह सकते हैं। हाँ, वो आपके पास आ सकते हैं, आपको उनके होने का एहसास दिला सकते हैं, लेकिन अगर आप ये सोचें कि आप एक आत्मा के साथ अपना जीवन व्यतीत करेंगे तो ये बिल्कुल संभव नहीं है, क्योंकि वो दूसरे डायमेंशन, दूसरी दुनिया की वो जो है वो आत्मा है, दूसरी दुनिया की वो चीज़ है। लेकिन आत्मा को बुलाना कभी-कभी क्या होता है कि खतरनाक हो जाता है। ouija board एक प्रकार का बोर्ड होता है जिस पर कुछ शब्द और संख्याएं लिखी होती है, जैसे ए से जेड तक इसमें अल्फ़ाबेट लिखे होते हैं, एक से लेकर शून्य तक, और यस और नो, और अंत में गुड बाय आदि लिखा होता है। ये सारे शब्द आत्माओं से बात करने में प्रयोग में लाए जाते हैं। ouija board के माध्यम से जब आप किसी प्रेत आत्मा को अपने पास बुलाते हैं तो वो प्रेत आत्मा उस ouija board के माध्यम से आपसे बात करते हैं। अगर आपने उनका नाम पूछा कि आपका नाम क्या है, और अगर उनका नाम है पूजा, तो वो क्या करेगा कि आपके उंगली को ऑटोमेटिक वो आत्मा आपके उस फिंगर को पी यू जे ए, जब आप उनसे उनका नाम पूछेंगे कि आपका नाम क्या है, तो ऐसे आपको बताएगा कि उसका नाम पूजा है, वो कहाँ से आई है, तो आपकी जो उंगली है या फिर कोई ऑब्जेक्ट है वो अक्षरों तक अपने आप पहुँच जाएगा। आप उनसे ये पूछेंगे कि आपकी मृत्यु कब हुई, तो नंबर के माध्यम से, मान लीजिए दो, अ, दो हज़ार एक में उनकी मृत्यु हुई तो टू ज़ीरो ज़ीरो वन, वो इस तरीके से आपको बताने का प्रयास करती है वो आत्मा। इसलिए वहाँ पर ए से जेड तक अल्फ़ाबेट, एक से शून्य तक नंबर, उसके बाद यस और नो, क्योंकि अगर आप उनसे कुछ पूछें और उन्हें यस और नो में जवाब देना हो तो वो अपना जो साइन है वो यस और नो तक लेके जाएगा, या फिर आपके फिंगर को ही यस और नो तक लेके जाएगा। और जब आपको उन्हें फिर वापस उसी दुनिया में भेजना हो जहां से वो आई है, तो फिर उसे गुड बाय कहकर उसे वहाँ पर भेज देना होता है। इसलिए ये सब जो साइन है वो वहाँ पर अंकित किए जाते हैं। ये सारे शब्द आत्माओं से बात करने में प्रयोग में लाए जाते हैं। अब देखिए ouija board में <clears throat> अब देखिए ouija board के माध्यम से प्रेत आत्माओं को बुलाने और उनसे बात करने के लिए कम से कम दो या फिर उससे अधिक लोगों की आवश्यकता होती है। इसे आप अकेले नहीं बुला सकते। कुछ लोग डर के मारे इस गेम को खेलने से मना कर देते हैं। इसमें कमरे के लाइट को बंद करना होता है और एक मोमबत्ती जलानी होती है। फिर ouija board को बीच में रखकर लोगों को उसके आसपास बैठ जाना होता है। फिर सबको अपना हाथ एक के ऊपर एक रखकर ouija board में रखना होता है और फिर शुरू होता है असली खेल। उनमें से एक बंदा जो इस खेल का लीडर होता है वह कुछ सवाल पूछना शुरू करता है, जैसे कि इस रूम में हमारे अलावा और कोई है क्या? अगर है तो अपना नाम बताओ, एहसास दिलाओ कि आप यहाँ पर वास्तव में हो। अगर उस कमरे में कोई आत्मा होती है तो वह इन सवालों का उत्तर उसी ouija board के माध्यम से देती है। खेल खेलने वालों के हाथ जो ouija board पर होते हैं वो अपने आप उन अक्षरों के ऊपर हिलने लगते हैं, जिससे उन्हें उस आत्मा का नाम पता चल जाता है और वो इसी तरह से कई प्रश्न पूछते हैं। अब देखिए, अब इस खेल के कुछ नियम होते हैं, उन नियम को आपको फॉलो करना होता है। खेल के बीच में आप उठकर नहीं जा सकते या कुछ कुछ ऐसी चीज़ें होते हैं जो आप नहीं कर सकते। ऐसा करने से वो आत्मा गुस्सैल हो जाती है और वो आपके साथ कुछ भी कर सकती है। यह खेल जानलेवा भी है। इस खेल के दौरान कोई भी बीच में उठकर नहीं जा सकता। इस खेल में बहुत खतरा होता है और इस खेल में आत्मा कभी-कभी खेल खेलने वाले पर हावी भी हो जाता है और उस पर कब्जा भी कर लेता है। इस खेल की सबसे डराने वाली बात यह है कि आप इस खेल से आत्मा को बुला सकते हैं, पर वह जाते हैं अपनी मर्जी से, न कि आपकी मर्जी से। इस खेल में सवाल पूछने के बाद आपके हाथ बोर्ड पर खुद ब खुद हिलने लगते हैं, जिसका यह संकेत होता है कि आत्मा आपके करीब है और वो भी आपसे बात करना चाहती है। इस खेल के दौरान जब आप अपने साथियों के साथ उन्हें पकड़ कर रखते हैं, तब अपना जो हाथ होता है वो अपने साथियों से आप हटा नहीं सकते। ऐसा करने से उस आत्मा के साथ जो आपका कनेक्शन बना, वो कनेक्शन जो है ना, वह टूट जाएगा और वो आत्मा आपकी दुनिया में हमेशा के लिए रह जाएंगी। जब आप किसी आत्मा को बुलाते हैं तो उसे वापस उसकी दुनिया में भेजना भी होता है। अगर आप उसे उसकी दुनिया में भेजना नहीं जानते हैं या भेज नहीं पाते हैं तो फिर यकीन मानिए वो आत्मा आपके उस कमरे में या आपके उस जीवन में हमेशा के लिए रह जाती है। और किसी आत्मा का आपके जीवन में होना या आपके आसपास होना आपके लिए कितना बड़ा खतरा है, ये बात मुझे बताने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। तो दोस्तों, ये था ouija board के बारे में।
कि ouija board है क्या। अब हम बात करेंगे कि क्या ये सच है, क्या हम ouija board के माध्यम से किसी भी प्रेत आत्मा को बुला सकते हैं, या फिर ये बस एक मिथक है, ये बस एक ढकोसला है जो फिल्मों के ज़रिए हमें दिखाया गया है। तो आइए उस पर कुछ बातें कर लेते हैं। कि सबसे पहले हम बात करेंगे कि देखिए, अगर कोई चीज़ें हमारे सामने हैं, लोग उन पर फिल्म बना रहे हैं, लोग उन पर बातें कर रहे हैं, लोग उस पर अपना अनुभव साझा कर रहे हैं, तो ज़रूर इसमें कुछ बात है। आत्मा को बुलाने के हर संप्रदाय के लोगों का, हर धर्म के लोगों का एक अलग-अलग टेक्निक होता है। तांत्रिक किसी प्रेत आत्मा को एक अलग तरीके से बुलाते हैं, चर्च के पादरी एक अलग तरीके से बुलाते हैं, एक मुस्लिम मौलाना जिनको अपने अपनी तरीके से बुलाते हैं। मुस्लिम मौलाना जो है, जो काजी होते हैं, ठीक है, जो पीर बाबा होते हैं, वो तांत्रिक के जैसे आत्मा को नहीं बुलाते, उनका एक अपना अलग तरीका होता है। तो इसी प्रकार यूरोप में या फिर अमेरिका में जो आत्मा को बुलाने का तरीका है वो ouija board के माध्यम से होता होगा। अब देखिए, मैंने तो इसका कभी अनुभव नहीं किया, तो इसके बारे में मैं आपको ये बता नहीं सकता कि इसमें कितनी सच्चाई है। लेकिन अगर कोई कुछ चीज़ें हमारे सामने घटित हो रही हैं, लोग बुला रहे हैं, अपना जो व्यक्तिगत अनुभव है वो साझा कर रहे हैं, तो ज़रूर इसमें कुछ बात तो है, बिल्कुल है। ऐसा बिल्कुल हो सकता है आप ouija board के माध्यम से आत्मा को बुला सकते हैं, लेकिन इसमें कितनी सच्चाई है कितनी नहीं, इसकी पुष्टि मैं कतई नहीं करना चाहता। लेकिन मैं आपको यह बताना ज़रूरी समझता हूँ कि कभी भी यूट्यूब में बहुत सारे ऐसे वीडियोस उपलब्ध हैं जिसमें यह बताया जाता है कि आप कैसे ouija board के माध्यम से आत्मा को बुला सकते हो या फिर ouija board आप कैसे बना सकते हो। इन सभी चीज़ों के बारे में आपको कभी नहीं करना है। ouija board के माध्यम से आपको प्रेत आत्माओं को बुलाने का प्रयास बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि देखिए, तांत्रिक शक्तियाँ जब भूतों को बुलाती है या आत्माओं को बुलाते हैं वे लोग तांत्रिक, तो वे लोग अपने शरीर को बांध लेते हैं, वे लोग अपना एक चक्र, एक घेरा बना लेते हैं। शमशान साधना के वक्त एक चक्र का ऐसे घेरा बना लेते हैं ताकि वो प्रेत आत्मा उस व्यक्ति को, उस तांत्रिक को कुछ हानि ना पहुंचा सके। अब जब आप ouija board से प्रेत आत्मा को बुलाते हैं तब आपके पास तो कोई शक्ति है नहीं, आप तो एक सिंपल से एक इंसान है। उस आत्मा के पास शक्ति है, वह दूसरी दुनिया की है, लेकिन आपके पास कोई शक्ति ही नहीं है। आपके पास ना तो कोई ताबीज है, ना ही कोई रक्षा कवच है, ना ही सुरक्षा घेरा है, और ना ही आपने अपने शरीर को बांध कर रखा है। तो वो आत्मा अगर चाहे कि आपको चोट पहुंचाए तो वो बेशक चोट पहुंचा सकती है। तो इस तरीके के चीज़ों को अगर आप करना चाहते हैं अपने घरों में तो बिल्कुल न करें। कई सारे ऐसे किस्से हुए हैं। मैं झारखंड से हूँ, झारखंड में जमशेदपुर में एक स्कूल है, वो स्कूल आज प्रतिबंधित है।
वो स्कूल आज, आज बंद हो चुका है। क्यों? वहाँ पर कुछ ऐसे ही जो है ना क्रियाएं की गई थी, पैशाचिक क्रियाएं वहाँ पर की गई थी। उसके बाद जो आत्मा वहाँ पे आई उसे वे लोग वापस भेज नहीं पाए, क्योंकि जब तक आपके पास प्रॉपर नॉलेज, प्रॉपर ज्ञान ना हो, आपके ऊपर कोई गुरु ना हो, तब तक आप इन चीज़ों को ना करें। अगर आप करते हैं तो हानि आपकी होगी। इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, आगे जब मैं फिर और वीडियोस बनाऊंगा इस पर, तो कुछ ऐसे घटनाओं पर मैं आपके साथ बात करना चाहूँगा, कुछ ऐसे घटनाओं के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो है कुछ लोगों ने ouija board के माध्यम से प्रेत आत्माओं को बुलाया, फिर वो वापस नहीं भेज पाए। कुछ लोगों के एक्सपीरियंस हैं जो आर्टिकल द्वारा लिखे गए हैं, तो उन घटनाओं को आपके साथ मैं साझा करूंगा। और अगर आपके साथ भी कभी ऐसी घटनाएं घटित हुई है तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, या फिर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर आपके साथ ऐसी पैशाचिक घटनाएं, भूतिया घटनाएं हो चुकी है तो आप साझा कीजिए, उस पर हम वीडियोस अवश्य बनाएंगे। लेकिन जाते जाते मैं फिर से कह रहा हूँ, इस तरीके के चीज़ों से हमेशा दूर दूरी बनाकर रखें। सात्विक चीज़ें करें, भगवान का आराधना करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, भगवान की स्तुति करें और कभी भी नेगेटिव चीज़ों के तरफ आकर्षित बिल्कुल नहीं होना है। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ जानकारी के लिए है, नॉलेज के लिए है और आपको आगाह करने के लिए है, आपको सचेत करने के लिए है। वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें।